हेलो दोस्तों, कैसे हैं सब? मेरा नाम है हिमांशु और मैं स्वागत करता हूं आप सबका आपके अपने चैनल COMIC WORLD पर। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं राज कॉमिक्स में बांकेलाल सीरीज की अगली कॉमिक्स PHEEKI KHICHDI। हास्य सलाहकार संजय गुप्ता, विवेक मोहन, संजय सक्सेना, चित्रांकन बेदी, कहानी तरुण कुमार वाही, संपादन मनीष गुप्ता। विशालगढ़ में आज संक्रांति मनाई जा रही थी। महाराज, संक्रांति के दिन दान पुण्य का बहुत महत्व होता है और इस दिन दिया जाता है कच्ची, इस दिन दान दिया जाता है कच्ची खिचड़ी का। कच्ची खिचड़ी का प्रबंध मैंने कर दिया है महाराज। अब आप सपरिवार इसे स्पर्श कर दीजिए ताकि उसे निर्धन परिवारों में दान कर दिया जाए। निर्धन परिवार के लोग इस खिचड़ी को खाकर आपको बददुआएं, मेरा मतलब बहुत दुआएं देंगे, क्योंकि पिचहत्तर प्रतिशत खिचड़ी में मैंने दाल की जगह दाल जैसी शक्ल के कंकड़ मिश्रित कर दिए हैं। <laughs> बांकेलाल, तुम भी हमारे परिवार के सदस्य के समान हो, तुम भी आकर खिचड़ी पर हाथ लगा लगाकर अपना जीवन धन्य कर लो। महाराज, मुझे तो आप अपने अर्थी पर हाथ लगवा लेना, मैं तो अर्थी पर हाथ लगाकर धन्य होऊंगा। आओ ना बांकेलाल। ठीक है महारानी जी, आप कहती हैं तो मैं भी हाथ लगा देता हूँ खिचड़ी को। तब तो ये खिचड़ी पशु भी खाने से मना कर देंगे माताश्री। बांकेलाल चाचा के लिए एक कटोरी में अलग से खिचड़ी मंगाकर उस पर हाथ लगाकर चिड़ियों को दाना डलवा दीजिए। चुप्पे उल्लू। इसी बात पर बोलो खिचड़ी देवता की जय। गलती करी, खिचड़ी के ढेर में एक जहरीला सांप रख देता। जैसे ही मोटू राम खिचड़ी पर हाथ रखता, सांप उसके हाथ पर जहर भरा चुम्बन जड़ देता। पर बात जरा देर से सूझी। उस दिन भोजन में खिचड़ी ही पकी। प्रबंध मंत्री, आज महल के सभी दास दासियां दरबारियों को भी हमारी ओर से खिचड़ी की दावत देने का प्रबंध करो। मगर महाराज, कंकड़ तो खत्म हो गए। मेरा मतलब महाराज, दाल चावल तो खत्म हो गए और और मांगने पड़ेंगे, पर मैं प्रबंध कर दूंगा क्योंकि मेरा तो काम ही है प्रबंध करना। <laughs> लेकिन अभी विक्रम सिंह ने खिचड़ी का पहला कौर ही खाया था कि थू थू थू, क्या हुआ महाराज? महाराज, खिचड़ी परीक्षा के लिए मैंने यही खिचड़ी अपने घोड़े को भी खिलाई थी, उसके मुंह में एक भी कंकड़ नहीं आया, वो तो और मांग रहा था। मैंने कहा चुपे, अभी महाराज ने भी खानी है। <laughs> प्रमन मंत्री, विश्व की किसी खिचड़ी या दाल चावल में से ऐसा कोई भी कंकड़ या पत्थर नहीं जिसे मेरे दांत तोड़ ना सके, मगर इसमें नमक नहीं है, बिल्कुल PHEEKI KHICHDI है ये। हम नमक आंदोलन कर रहे हैं महाराज, आपको खिचड़ी फीकी ही खानी पड़ेगी। और हम कर रहे हैं गधा बचाओ आंदोलन, जिन पर नमक ढोकर नगर में लाया जाता है। अरे पर महाराज को खिचड़ी की जुगाली तो कर लेने दो। भ्रमण मंत्री, खिचड़ी के लिए थोड़ा नमक मंगाना। नमक सिर्फ महाराज की खिचड़ी में नहीं डाला गया बांकेलाल जी, ताकि हम उनका ध्यान इस गंभीर समस्या की तरफ दिला सके। ठीक है, तुम राज दरबार में चलो, हम वहीं आकर तुम्हारी समस्या सुनेंगे।
बाकीलाल, तुम अपनी वाली खिचड़ी मुझे दे दो तो मेरी वाली खिचड़ी खा लो। मैं नहीं, महारानी जी, देख लो ये सरासर ना इंसाफी है। हाँ बाकीलाल, लो, तुम ये मेरी वाली खिचड़ी खा लो, मैं तुम्हारी वाली खा लेती हूँ। आप कहती हैं तो मुझे खानी ही पड़ेगी महारानी जी। गुरु, ये मौता श्री की अकल पर भी पत्थर पड़ गए सेवक, थोड़ा पीछे हट जाओ। अरे, ठहरिए ठहरिए बाकीलाल चाचा, आप मेरी वाली खा लो, पिताश्री वाली खिचड़ी खाएँगे पिताश्री ही। हाँ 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 बोलो खिचड़ी देवता आए, ये तो वही PHEEKI KHICHDI है, फीकी वाली है। इसी बात पर बोलो भिकमंगों की पूरी जमात की ज़ोर से जय। फिर शीघ्र ही राज दरबार में समस्या बयान की जाए, महाराज, हम लोग क्षार क्षेत्र से नमक निकालने का धंधा करते हैं। आप तो जानते हैं महाराज कि वह क्षार कभी मीठे व स्वादिष्ट जल का समुद्र था, जहाँ ऋषि कच्छप कच्छपवी केवल कच्चा पहनकर तपस्या किया करते थे। उन्हें यह वरदान था कि जब तक उनके कच्चे में अभिमंत्रित नाड़ा रहेगा, तब तक वे पानी में नहीं डूबेंगे। आप ये भी जानते ही होंगे महाराज कि एक बार कुछ शरारती मछलियों ने ऋषि के तन पर मौजूद एकमात्र वस्त्र के साथ ही कुतर दिया। वह अभिमंत्रित कमरबंद भी जिसके कारण ऋषि पानी में डूब गए और उनके शरीर से निकले पसीने के कारण समुद्र का जल खारा पानी नमकीन हो गया। ऋषि कच्छपवी ने मछलियों को शाप दे दिया कि जिस प्रकार मैं डूबकर मरा, उसी प्रकार एक दिन तुम बिना डूबे मरोगी। फिर हज़ारों बरस बीत गए, समुद्र में गिरने वाली वन्य नदियों की गाद से समुद्र भर गया और सूख गया, मगर अब वहाँ नमकीन क्षार यानी नमक का रेगिस्तान बन चुका था। मेरे जैसे महानुभावों ने उस स्थान की उपयोगिता को समझा और वहाँ जगह जगह गड्ढे खोदकर नमक बनाने का धंधा शुरू कर दिया। नमक बनाने के लिए हम उतने गहरे गड्ढे खोदते जितने से उसमें पानी निकल आता। थोड़ा बहुत पानी कुत्ते चाट जाते थे, फिर सूर्य की ऊष्मा से बचा जल वाष्प में परिवर्तित होकर उड़ जाता है और रह जाता है केवल नमक। नमक ऐसे ही बनता है। फिर नमक को हम अपने कंधों पर लाद कर गधों पर बैठ जाते हैं और, और नगर की आपूर्ति कर देते हैं। लेकिन भैया ये कहानी तो हम सब जानते हैं। मेरे अलावा तुम्हारी समस्या क्या है? भाई बाकी लाल हमारी समस्या यह है कि कुछ दिनों से ना जाने कौन हमारा बनाया नमक रात में चट कर जाता है। नमक चट कर जाता है? मगर इतना नमक कोई चट कैसे कर सकता है? तो क्या मैं झूठ बोल रहा हूँ? नमक के गड्ढों के आसपास एक गधे जैसे खुरों के निशान के अलावा कुछ नहीं होता। इसका मतलब नमक गधे खा जाते हैं। हमारे गधे तो नमक की ओर देखना भी पसंद नहीं करते। नमक उनकी पीठ पर लाते हैं तो कमअक्ल रास्ते में पड़ने वाली नदी में डुबकी लगाकर नमक घोल देते हैं। ये तो हुई नमक के व्यापारियों की समस्या, मगर इसमें गधों के मालिकों का क्या परेशानी है? महाराज, हमें मालिक कहकर शर्मिंदा मत करें। भला हम आपके मालिक कैसे हो सकते हैं? क्योंकि आप तो सबके मालिक हैं। जरा रुकिए महाराज, मुझे भी कुछ कहना है। नारा मंत्री, तुम्हें क्या कहना है? अक्सर कोई लड़का इस हाल में, किसी लड़की से सोलहवें साल में जो कहता है वो मुझे कहना है। भाई ज़ोर से बोलो, गधों के महाराज की। महाराज, आपको नहीं पता कि आजकल आपके भाई बंधुओं पर मेरा मतलब हम पर कितनी बड़ी मुसीबत आई हुई है। कोई अज्ञात हत्यारा गधों को निर्ममता से मारे चला जा रहा है। क्या? फिर तो महाराज के लिए भी सुरक्षा व्यवस्था बढ़ानी होगी। मेरा मतलब है महाराज की हत्यारा आप पर भी तो हमला कर सकता है, क्योंकि अब आप उसके खिलाफ कोई सख्त कदम तो ज़रूर उठाएँगे ना। मगर गधों से किसी को क्या दुश्मनी हो सकती है बाकीलाल? महाराज, ज़रूरी नहीं कि दुश्मनी की कोई वजह ही हो। अब मेरी आपसे क्या दुश्मनी है? मेरा मतलब है महाराज की वजह चाहे जो हो, हत्यारा पकड़ा जाना चाहिए। <laughs> सेनापति, तुम कहाँ चल दिए? महाराज, अचानक झाड़ा लगने लग गया है। दांत मजीरे की तरह बजने लगे पसीना आ रहा है। अपने कक्ष में पहुँचने के बाद भी नहीं जाएगा लगता है। गरम, सर्द और वर्ष तीनों का असर हो गया है। आ, दासी, सहारा दो। आ, कितना अच्छा लग रहा है। किंतु सेनापति, नमक चोर और हत्यारे को पकड़ने जाना है। मेरी इस हालत में तो नमक चोर मुझे ही नमक के रेगिस्तान में गाड़ देगा और हत्यारा चाकू मारकर भाग जाएगा। दासी अजूबी लता, तुम भी आकर सहारा दो। आ कितना अच्छा लगता है नाजुक कलाई सहारा दे दे, दे तो। तुम वही ठहरो अजूबी लता, सेनापति जी को मैं सहारा देता हूँ। दरबारी, ये क्या बदतमीजी है? सेनापति जी, अभी आप कुंवारे हैं, इसलिए आपको नहीं पता कि ये बदतमीजी है तमीज, क्योंकि अजूबी लता मेरी पत्नी है। वो तो ठीक है, मगर ये तुम मुझे सहारा दे रहे हो या दासी किस लता को? ओ, मैं समझा ये आपका हाथ है। <laughs> फिर फरियादियों के जाने के बाद, बाकीलाल, सवाल नमक का है। आज हमें PHEEKI KHICHDI खानी पड़ी, कल तुम्हें और परसों पूरी प्रजा को खानी पड़ सकती है। और रहा सवाल गधों का तो गधों के बिना भी गुजारा नहीं है। बाकीलाल चाचा, कायदे की बात तो यह है कि आपको ही नमक के चोर और गधों के हत्यारों का पता लगाना चाहिए। चल जाएगा महाराज, आप राजगद्दी छोड़कर तो देखिए, मेरा मतलब है महाराज कि आप ठीक कहते हैं। हाँ बाकीलाल, ये दोनों समस्याएँ राज्य के लिए चुनौतियाँ हैं और अगर महाराज के भरोसे रहे तो हमारी सारी इज़्ज़त मिट्टी में मिल जाएगी। माता श्री, सवाल नमक का है, राज्य की सारी इज़्ज़त नमक में मिल जाएगी। प्रधान प्रबंध मंत्री बीच में टपका, महाराज, इन सब चक्करों में कल पोंगल के अवसर हो पर होने वाले नाव दौड़ को मत भूल जाना, जिसमें पूरे पोंगा परिवार, मेरा मतलब राज परिवार को भी हिस्सा लेना है। मैंने पूरा प्रबंध कर रखा है। अरे हाँ, ये नाव दौड़ भी तो नमक के रेगिस्तान के निकट बहने वाली पंचामृत नमक विशाल नदी में होनी है, जो कि पंचधारा पर जाकर समाप्त होती है और जिसकी एक धारा सीधी जाती है उस भयंकर जलप्रपात की ओर जो सौ गज नीचे जाकर गिरता है। अचानक प्रसन्नता के आवेश में बाकीलाल उछल पड़ा। अगर मैं किसी तरह उस नौका को उस भयंकर जलप्रपात की ओर मोड़ दूँ तो याहू, वो मारा करारे पापड़ वाले को बन गई मेरी योजना। तब विक्रम सिंह ने घोषणा की, बाकीलाल, गधों के हत्यारे और नमक चोर का पता लगाने का कार्य तुम्हें सौंपा जाता है। आज रात तुम नगर की गश्त गश्त पर रहना। अगर कल तुम्हें नौका दौड़ की व्यवस्था पर भी नज़र रखनी है। ठीक है महाराज, आपका कहना भला मैं कैसे टाल सकता हूँ? इसी बात पर बोलो महाराज की स्वर्गीय माँ की जय।
राज दरबार की कार्रवाई से निपटकर विक्रम सिंह फ़ौरन पहुँचे मूर्तिकार व चित्रकार के कक्ष में। आप भी मज़ाक करते हैं महाराज। मूर्ति लकीर खींचना जितना आसान काम नहीं है। अभी तो मुझे आपकी मूछों के बालों की गिनती भी करनी है। कहीं एक भी बाल कम बना तो आप शिकायत करेंगे कि ये मूर्ति खोजा की है। मूर्तिकार और चित्रकार के बारे में जानने के लिए पढ़ें। बांकेलाल का गुदगुदाता कॉमिक्स मैं हूँ बांकेलाल, जो कि चैनल पे वॉइस मोड में उपलब्ध है और आपको बांकेलाल की प्लेलिस्ट में मिल जाएगी। चित्र भी बन जाएगा महाराज। अभी तो मैं यही फैसला कर रहा हूँ कि आप पर काला रंग फबेगा या गोरा या सांवला या गेहुआ। मेरा रंग तो गेहुआ है। ओ ठीक है, आप जाकर आराम कीजिए, दो तीन साल में मैं वह रंग अवश्य तैयार कर लूँगा। उस रात बांकेलाल जी, आपके कहे अनुसार मैंने गधों का प्रबंध कर दिया है। गधे थोड़े महँगे ज़रूर मिले, लेकिन मेरे कौन से बाप के जेब से जा रहा है? मेरा मतलब है बांकेलाल की गधों के हत्यारे को पकड़ने के लिए चारे के रूप में प्रयुक्त करने की। तुम्हारी योजना के लिए गधे तो चाहिए थे, अब मेरे लिए क्या आदेश है? प्रबंध मंत्री, महाराज से जाकर कहना कि सेनापति की सेवा के इलाज का मैंने पता लगा लिया और वह नीम की पत्तियों का एक लोटा रस जिसे सेनापति को वे अपने सामने ज़रूर पिला दें। अवश्य कह दूँगा बांकेलाल जी। बांकेलाल के जाने के बाद और द्वारपाल खटाईपाल, मज़े आ रहे हैं ना? हाँ प्रबंध मंत्री जी, जब से तेरी फू की व्यवस्था हुई है, तब से मज़े ही मज़े हैं। वैसे अगर आप दासी प्रलय लता को देखें तो उसे मुझे तेरी फू की फू करने को कहिएगा। अच्छा बच्चू, ये बात है। <laughs> तेरी फू की फू के विषय में जानने के लिए पढ़े एक और मज़ेदार कॉमिक्स मैं नहीं सुधरूँगा। ये कॉमिक्स भी चैनल पे वॉइस मोड में अपलोड है और बांकेलाल की प्लेलिस्ट में आपको ये सारी कॉमिक्स मिल जाएगी। उधर नगर के चौराहे पर बांकेलाल ने सभी गधों को उस वृक्ष के तने से बाँध दिया था और खुद वो चढ़ गया था उसी वृक्ष की सबसे ऊँची डाल पर। कौन बेवकूफ़ करेगा इन गधों की रखवाली? मैं तो वृक्ष की सबसे ऊँची यानी सुरक्षित डाल पर मचान बनाकर रात भर सोऊँगा, मीठी नींद। और पच्चीस गधे भी मैंने इसलिए बांधे हैं ताकि अगर एक आध गधे को मारकर गधे के हत्यारे का पेट ना भरे तो वो जितने चाहे गधे मार ले। अच्छा शुभरात्रि प्यारे गधों। अगर मेरे दांत होते तो इसकी खोपड़ी पर काट लेता, क्योंकि मुझे तो केवल सुंदर स्त्रियों का तकिया बनना पसंद है। ठीक से सोबे। नाचू नाचू। ये बाकी लाल हमें गधा बनाकर ऊपर चढ़ गया। हमारी जान खतरे में है मित्रों। डाचू डाचू डाचू। हाँ न जाने वह हत्यारा कब इधर आ निकले, जो हम जैसे शरीफ व सीधे साधे गधों की जान का दुश्मन बना हुआ है। लेकिन हम तो बंधे हुए हैं, हम क्या करें? डैचू डैचू। हमें बंधना ही नहीं चाहिए था। शरीफ आदमी हमेशा मारा जाता है। टैचू टैचू। अबे शरीफ गधा बोल, आदमी शरीफ होते तो हम गधे ना कहलाते। टैचू टैचू। सुनो मित्रों, मेरे दिमाग में एक योजना बनी है। वो हत्यारा यहाँ आए उससे पहले ही हम पच्चीसों मिलकर इस वृक्ष को धराशायी कर देते हैं और अपने बंधन छुड़ाकर भाग निकलते हैं। वाह, क्या इंसानों जैसा दिमाग पाया है। ढैचू ढैचू। चोर लगा के हईशा ढैचू ढैचू।
अरे गधो, अगर वृक्ष को सब अपनी अपनी तरफ़ खींचोगे तो यह वृक्ष सात जन्म तक भी नहीं टूटने का। सारे मिलकर एक ही दिशा में वृक्ष को खींचो, ताकत मुट्ठी में होती है, उंगलियों में नहीं। हम कभी घोड़े नहीं बन सकते, गधे के गधे ही रहेंगे। चलो वैसे ही करो जैसा उस घोड़े ने कहा डैचू डैचू डैचू। धन्यवाद घोड़े भाई। ए, ए भाई का ये भाई नहीं बोलने का क्या? ए। और तब साथी लात बढ़ाना, साथी रे एक अकेला थक जाए, मिलकर ज़ोर लगाना, साथी पेड़ गिराना, साथी रे। और तभी मेरे नथनों को गधों की भीनी भीनी गंध मिल रही है। लगता है आसपास ही कुछ गधे मौजूद हैं मेरे अलावा। और शीघ्र ही तुम जो मिल गए हो तो ये लगता है कि जहाँ मिल गया। है, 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 है। डैचू डैचू डैचू, ये हमारी ओर कौन बढ़ रहा है? खींचो, ज़ोर से खींचो गधो, शायद वही है हम गधों का दुश्मन। मेरा नाम है चिंचिनाची पोलाकू और मुझे तलाश है गौर खर की, जिसके पेट की थैली में मुझे मिलेगी गधूरी। क्या कहा? गधूरी क्या होती है? गधूरी होती है कस्तूरी जैसी चीज। गधूरी मनोकामना पूर्ण करने होती है, यानी जो मांगो मिले। लेकिन इतने गधों को मारने के बाद भी मुझे अभी तक असली गोरखर यानी वह सफ़ेद गधा नहीं मिल पाया जिसके पेट में गधूरी होने की सूचना मुझे मेरे देवता पिलपिलानी पौना छू से मिली है। टैचू ज़ोर लगा के ऐशा टैचू टैचू, पेट टूटने वाला है, ताकत का एक झटका और लगाओ। और अब मुझे एक ही सांस में बोलना है वो मंत्र जिसके बोलने के बाद अगर इनमें से कोई गोरखर हुआ तो उसका पेट फट जाएगा और मुझे गदूरी मिल जाएगी, लेकिन अगर नहीं मिली तो हमेशा की तरह क्रोध में भरकर मैं नहीं भी मार दूँगा। चिनचिनाही पोलाकू ने मंत्र पढ़ना आरंभ किया। एक दो तीन सांप बजाए बीन, चार पाँच छः सात आठ अटकी पजामे की गांठ, नौ दस ग्यारह बारह मुझे मेरे बाप ने मारा, तेरह चौदह पंद्रह से बीस अंगूठा मिलाकर उंगलियाँ बीस, इक्कीस बाईस तेईस चौबीस धनिया पुदीना मसाला पीस, पच्चीस छब्बीस सत्ताईस अट्ठाईस उनतीस तीस, दो हाथ में गिनती तीस, इक्कीस से चालीस इकतालीस बयालीस तैतालीस चवालीस चंपी तेल मालिश, पैंतालीस छियालीस सैंतालीस अड़तालीस से पचपन बीता मेरा बचपन, छप्पन सत्तावन अट्ठावन से पैंसठ पड़ जा भैंस के पीछे लेकर लट, छियासठ सड़सठ अड़सठ उनहत्तर काड़े से गला तर, सत्तर से अस्सी हँसी तो फिर फंसी, अस्सी चार चौरासी पिचासी मैं तेरी मासी तू मेरा मौसा, खा ले समोसा, छियासी सतासी समोसा है बासी, अठासी उन्नानवे नब्बे पूरे सौ तेरी माँ मुझे कह रो, एक सौ दो झाड़ियों के पीछे जाकर मुँह धो, एक सौ तीन एक सौ चार बन गया सड़ा अचार, एक सौ पाँच एक सौ छह पागल है क्या बे, एक सौ सात एक सौ आठ, एक सौ नौ, एक सौ दस, निकली चीख, बस कर बस, एक सौ ग्यारह, एक सौ बारह, मेरी भैंस के डंडा क्यों मारा, एक सौ तेरह, एक सौ चौदह, बोया बीज उग गया पौधा, एक सौ पंद्रह, एक सौ सोलह से एक सौ बीस, दांत मेरे छत्तीस, एक सौ सैंतीस, एक सौ चौंतीस, एक सौ पैंतीस से एक सौ चालीस, शुद्ध की खालिस, एक सौ इकतालीस, एक सौ बयालीस, तिरतालीस, चवालीस, एक सौ पैंतालीस, छियालीस, सैंतालीस, अड़तालीस, उनचास, गिनते गिनते लग गई प्यास, डेढ़ सौ, अक्कड़ बक्कड़ पूरे सौ, डेढ़ सौ एक, डेढ़ सौ दो, बहुत पिटा अब मत हो, डेढ़ सौ तीन, डेढ़ सौ चार, एक अजा, एक अनार सौ बीमार, डेढ़ सौ पाँच, आज को नहीं सांच, पानी में यानी सात सौ पचास, गदूरी की आस, सात सौ इक्यावन, सात सौ बावन, तेरी माँ को ले गया, ले जाए रावण। अबे बस कर, अब क्या बोलता ही जाएगा, गिनती अधूरी, मुझे मिली गधूरी। तो ठीक उसी पल, अरे अरे बचाओ, ये वृक्ष तो गिर रहा है। देखा, मेरे हाथ रहोगे, मेरे साथ रहोगे तो ऐसी ऐश करोगे, हैं। काक, वृक्ष बीच से टूट गया, याहू, डैचू डैचू, एकता जिंदाबाद। आए, एक भी गधा गोखर नहीं निकला। डैचू डैचू भागो, पर वो राक्षस हमारा रास्ता रोक रहा है। डैचू डैचू, उसके निकट पहुंचकर उल्टी दिशा में भागने को तैयार हो जाओ। हैं, उल्टी दिशा में जाने के लिए दिशा परिवर्तित करेंगे, दिशा परिवर्तित कर। इन सारे गधों की मौत आ गई है मेरे हाथों। आक्रमण, डैचू डैचू डैचू, आ आ आ आ आ, पूरे पचास बार, आ ई मेरा मतलब आ आ। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं और मिलते हैं PHEEKI KHICHDI के दूसरे और अंतिम भाग में अगले वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद।